सो now Tata power अब देखिए दो सौ पैंतीस रुपए पचास पैसे पर क्लोजिंग हुई है 4 अगस्त को, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर 9 अगस्त को आपके सामने Q1 के नंबर्स आने वाले हैं और यहाँ पर तेजी ऑलरेडी चली रही है टाटा पावर के अंदर। तो क्या ये तेजी ये मानकर चले कि Q1 के नंबर्स बहुत अच्छे आने वाले हैं, उसके एक्सपेक्टेशन के वजह से यहाँ पर इस स्टॉक के अंदर तेजी आने वाली है। तो Q1 से पहले स्टॉक के अंदर क्या देखें जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और फिर यहाँ पर क्या ये चार सौ रुपए की तरफ बढ़ने वाला है, ये बड़ी बात है जो कि यहाँ पर नोट करने वाली है। तो टाटा पावर के अंदर जिस तरीके से तेजी हो रही है, ऐसा लग रहा है कि अंडर परफॉर्मेंस जो है ना वो खत्म हो चुका है। अभी यहाँ पर क्या देखना है, देखिए पी रेशियो आपका 22.57 और सब कुछ यहाँ पर तेजी गिरावट सब इसी से ही जुड़ा हुआ है। पी रेशियो आपका क्या कहता है, पी रेशियो आपका चेंज हो जाएगा Q1 के नंबर से। यहाँ पर एक्सपेक्टेशन यही है कि Q1 के नंबर्स इस बार सॉलिड यहाँ पर दे टाटा पावर, और अगर सॉलिड नंबर्स आते हैं तो ये पी रेशियो जो आपको इंडस्ट्री पी से ज़्यादा दिख रहा है 16.07 का इंडस्ट्री पी है, उसके कंपैरिजन आपका 22.57 का पी रेशियो चल रहा है टाटा पावर का। इसका मतलब ये है कि स्टॉक की वैल्यूएशंस अपने इंडस्ट्री पी से ज़्यादा है, लेकिन अगर ये सस्टेनेबिलिटी हमें चाहिए तो Q1 के नंबर्स उसमें हमें हेल्प कर देंगे, और, और Q1 के नंबर्स अगर डिसेंट आते हैं तो फिर डेफिनेटली ये पी रेशियो फंडामेंटली ये कैलकुलेट होकर डाउन चला जाएगा, जिसकी वजह से आपकी जो वैल्यूएशंस अभी और इंक्रीज हुई है वो यहाँ पर सस्टेनेबिलिटी आ जाएगी और यहाँ से और इंक्रीज होने की ताकत रखता है टाटा पावर। दूसरी बात, बुक वैल्यू यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई, तो आपकी कुल मिलाकर वैल्यूएशंस जो है ना वो इंक्रीज होती हुई नजर आई Q1 से, लेकिन Q1 हमें परफेक्टली चाहिए था। अब अगर हम दिक्कतों की बात करें तो टाटा पावर के अंदर काफी दिक्कतें हैं। ये अंडर परफॉर्मेंस है, कुछ ऐसे ही अंडर परफॉर्मेंस नहीं रहा 6 7 8 महीने का। इसके नंबर्स भी कुछ यही कह रहे थे कि टाटा पावर के नंबर जो है ना क्वार्टर दर क्वार्टर बिगड़ रहे थे। जरा यहाँ पर आप देखिए कि 3 क्वार्टर से काफी दिक्कतों में है टाटा पावर। अगर आप देखें 2022 सितंबर के क्वार्टर से प्रॉब्लम है और इसी वजह से स्टॉक के अंदर अंडर परफॉर्मेंस दिखा है। लेकिन अब एक्सपेक्टेशन जो है वो बता रही Q1 की, सारी चीजें जो है वो Q1 के ऊपर डिपेंड है बहुत ज्यादा। तो यहां पर अगर आप देखें तो ये शुरुआत हो गई थी 2022 सितंबर से, minus three point twenty one percent की क्वार्टर दर क्वार्टर नेगेटिव ग्रोथ हमें देखने को मिली थी, और यहाँ पर जो सेकंड क्वार्टर उसमें पॉइंट सेवेंटी परसेंट का पॉजिटिव ग्रोथ हमें देखने को मिली। थोड़े से हाल सही हुए लेकिन अभी भी सुस्ती बरकरार थी। और जब 2023 मार्च का रिजल्ट आया तो यहाँ पर माइनस इलेवन पॉइंट एट्टी सिक्स परसेंट का नेगेटिव ग्रोथ दिखाया। दैट्स द रीजन कि आपको अंडर परफॉर्मेंस क्यों देखने को मिल रहा था इसके अंदर, जो कि मैं आपको कई बार बता भी चुका। इसीलिए मैं आपसे कह रहा था कि आप लेवल टू लेवल चलिए तो आप यहाँ पर ज़्यादा यहाँ पर समझ पाएंगे, यानी कि चार्ट की बेसिस पर फंडामेंटल इतने समझ में नहीं आ रहे थे। तो अभी यहाँ पर ना जो आपका नेगेटिव ग्रोथ आ गई थी इतनी ज़्यादा, अब वो प्लस में ग्रोथ आने की तैयारी है। और यही हमको Q1 के अंदर देखना है कि क्वार्टर दर क्वार्टर क्या दिक्कतें सही हो रही हैं या नहीं हो रही हैं, ये सबसे बड़ी बात है। तो Q1 के अंदर हमें यही फोकस करेंगे कि क्वार्टर दर क्वार्टर क्या कह रहा है, क्योंकि हाल जो है वो क्वार्टर दर क्वार्टर ही खराब हुआ है और उसको समझने के लिए हमें क्वार्टर दर क्वार्टर ही देखना होगा, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इतना समझ में नहीं आएगा। और इस क्वार्टर की अगर बात करें तो आप देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी 2023 से मार्च के जो आपका रिसेंट क्वार्टर था Q4, उसके ब्याह पर देखिए 4.13% का यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर ग्रोथ था, तो स्लो तो था। और इस क्वार्टर यानी Q4 तो और भी ज़्यादा बिगड़ सकता था अगर ये अदर इनकम का सपोर्ट नहीं होता। अदर इनकम 871 करोड़ रुपए की निकल के आई थी, जो कि सबसे हाईएस्ट थी। आप देखें पिछले क्वार्टर्स का तो 259, 143, 150, 272 करोड़ के आसपास, यही 300 करोड़ से नीचे 150 करोड़ के ऊपर ही अदर इनकम रहती थी। लेकिन आपका जो Q4 है उसमें धमाकेदार अदर इनकम निकल के आई, सो ये यहाँ पर हेल्प करते हुए नजर आए आपके प्रॉफिटेबिलिटी पर। अदरवाइज Q4 के नंबर और ज़्यादा खराब हो सकते थे। और वही अगर आप कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट अगर आप देखें तो प्रॉफिट परसेंट देखिए आप क्वार्टर दर क्वार्टर माइनस सेवनटीन पॉइंट सेवेंटी परसेंट आपका देखने को मिला था पिछले क्वार्टर यानी Q4 में। अभी तो Q1 का नंबर आने वाला है। सो ये रीज़न था, बहुत दिक्कतों भरा यहाँ पर टाटा पावर का तीन क्वार्टर गुजरा है अगर आप देखें, और इसी वजह से स्टॉक अंडर परफॉर्म कर रहा था। और जब भी हम इसके ऊपर बात करते तो हम यही चर्चा जरूर करते थे कि ये फंडामेंटली अंडर परफॉर्मेंस है। स्टॉक यहाँ पर अगर आप कहें इंटरेस्ट खत्म हो गया, ये हो गया, वो हो गया, कुछ भी नहीं हुआ है, ये सिर्फ और सिर्फ नंबर के बिहाफ पर ये अंडर परफॉर्मेंस हमें दिखाई दे रही है। जैसे ही नंबर चेंज होंगे आपको सारी चीज़ें सही निकलेंगी, आपका स्टॉक भी एक अच्छा खासा रनअप दे सकता है। तो अभी हमने ये तो समझ लिया कि Q1 में हमें क्या देखना है, क्वार्टर दर क्वार्टर नंबर जरूर देखने हैं। लगातार यहाँ पर यही कवरेज बनी हुई है न्यूज में भी कि क्या तीन सौ रुपए का यहाँ पर आंकड़ा जो है वो छू लेगा टाटा पावर। उनतीस परसेंट है रिकवर हुआ है, 52 वीक लो से, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और पावर सेक्टर के अंदर अगर आप देखेंगे तो पी रेशियो जब आप कंपेयर करेंगे तो किसी का कम किसी का ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। टाटा पावर का पी रेशियो अभी इतना ज़्यादा नहीं है जितना कि हम सोच रहे हैं, और ऐसा स्टॉक आपको देखने को मिलेगा नहीं जिसके अंदर आपका सोलर का भी यानी ग्रीन एनर्जी का भी बिजनेस हो, इसके साथ साथ जो ओल्ड बिजनेस है वो भी आपका सेम मिल रहा हो। तो ये एक डिफरेंस है और ये अलग भी करता है टाटा पावर को। और अभी भी अगर आप देखें तो वैल्यूएशंस काफ़ी लो हैं, और जो लेवल टू लेवल हमने बात करी थी बिल्कुल बखूबी बिल्कुल सही तरीके से फिट होते हुए नजर आए।
दो सौ पंद्रह पॉइंट चालीस का लेवल जो मैंने आपको बताया था कि ये निकलेगा तो तेजी अच्छी खासी होगी, सेम टू सेम आपको वही देखने को मिला है। हालांकि कंसोलिडेट बहुत किया है इसके आसपास, अगर आप देखें तो 215 से दो ये सपोर्ट बहुत लिया है इसने। तो ये आपको चार्ट के बिहाफ पर तो समझ में आ रहा है कि 215.40 इस स्टॉक के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। ये तो आप नोट कर लीजिए, क्योंकि हमारे चार्ट में ये दिख रहा है कि ये जब निकला तब जाकर तेजी हुआ, कई बार इस पर सपोर्ट भी ले चुका है। तो यहाँ पर ये दो सौ पंद्रह पॉइंट चालीस रुपये का लेवल, दो सौ पंद्रह रुपये का लेवल, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है स्टॉक के लिए। अब बात करते हैं चार सौ रुपये जा सकता है या नहीं आ सकता है। बिल्कुल जा सकता है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा यहाँ पर आपको टाइम देना होगा। इसमें कोई शक की बात नहीं कि चार सौ रुपये जाना कोई बड़ी बात नहीं है टाटा पावर के लिए। जो अंडर परफॉर्मेंस अगर ये चल रहा था, अगर ये ख़त्म हो जाता है, ये नंबर्स का अंडर परफॉर्मेंस अगर ख़त्म हो जाता है, डेफिनेटली ये इसका एक अच्छा खासा यहाँ पर वेटेज बढ़ता हुआ नजर आएगा मार्केट के अंदर, वैल्यूएशंस बढ़ती हुई नजर आएंगे। वैल्यूएशन बढ़ेंगे तभी जब स्टॉक के प्राइसेस बढ़ते हुए नजर आएंगे। तो अभी देखिए दो सौ इकहत्तर रुपये ना, टू सेवेंटी वन, ये आपसे मैंने तब कह दिया था जब टाटा पावर टूट रहा था। एक बार ये जाएगा तो ज़रूर, जब ये मूव करेगा अपसाइड की ओर, दो सौ इकहत्तर आप मान लीजिए, अगर अच्छे नंबर्स आ गए, आपका एक गैप छूटा है ये दो सौ अड़सठ से दो सौ इकहत्तर रुपए का, ये आपको छोटा सा गैप दिख रहा होगा, एक्चुअल में ये काफ़ी बड़ा है, राइट। तो ये गैप जो है ना वो भरना है, वो फिल होना है, और ये गैप अगर फिल हो जाता है तो फिर हम यहाँ पर दो सौ इकहत्तर रुपये, और जब भी गैप फिल होता है तो आप ध्यान रखिए अच्छे नंबर्स अगर Q1 के आ गए, ये गैप तक जा सकता है टू सेवेंटी वन तक, ऐसा यहाँ पर पॉसिबिलिटी बिल्कुल लगती है। देखना ये है कि मार्केट यहाँ पर क्या करता है, मार्केट का कहीं ना कहीं रुख जो है ना वो लग भी रहा है अपसाइड का, तो ये ध्यान रखिए। तो दो सौ इकहत्तर अगर ये जाता है तो फिर इसका ऑल टाइम हाई है तीन सौ रुपये के आसपास। अगर ये तीन सौ रुपये निकलता है तो ऑल टाइम हाई ज़्यादातर स्टॉक्स में जब भी निकलते हैं आपको दस से पंद्रह परसेंट का मूव आपको देखने को मिलता है। तो अगर ये तीन सौ रुपये का हाई निकलता है इस स्टॉक के अंदर तो तीन सौ तीस, तीन सौ पैंतालीस रुपये के लेवल आराम से दस से पंद्रह परसेंट का मूव आपको देखने को मिल जाएगा। ये एक दिन में नहीं होने वाला है, इतना आप ध्यान रखिए। टाटा पावर में अगर किसी को पेशेंस में पेशेंस रखे हुए था काफ़ी टाइम से, वो इन बातों को समझ सकता है। अब आपका कहीं ना कहीं आपका अंडर परफॉर्मेंस जो है ना वो खत्म होने की तैयारी है, लेकिन Q1 बहुत इंपॉर्टेंट है, बस इस बात को ध्यान रखिए। और इन लेवल्स को, एक गैप है तीन सौ इकहत्तर तक का, तीन सौ इकहत्तर के ऊपर चलते हैं तो तीन सौ रुपये तो फिर तो एक साइकोलॉजिकल लेवल है, वहां तक स्टॉक जा सकते हैं। तीन सौ रुपये अगर क्रॉस करें तो आराम से तीन सौ पैंतालीस, फिर तो यहाँ पर Q2 आने वाला है, Q2 भी अच्छे हो गए तो ये चार सौ रुपये का मार्क तो ये छू ही लेगा। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर फोर हंड्रेड के आसपास पहुंचता है। लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखें तो ये तो कहने वाली बातें हैं कि 400, 500, 1000, ये सब कहने वाली बातें होती हैं। आपका अर्निंग पर शेयर कितना बढ़ रहा होता है, आपका पी रेशियो क्या कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है स्टॉक के लिए। तो अच्छे नंबर से ही इसको कैलकुलेट करके सही तरीके से स्टेबिलिटी ला सकते हैं, इस बात का ध्यान रखें। तो नंबर्स टू नंबर आप यहाँ ना आप जरूर देखें। तो उम्मीद है आप इस बात को समझेंगे। अभी रास्ता कठिन है, ऐसा नहीं है कि चार सौ रुपये दो दिन की बात है, आसान नहीं है। Q1 के नंबर्स अभी हमें देखने हैं, उसके बाद तो ये लेवल्स हैं, पहले ये लेवल्स तो निकले, उसके बाद हम देखते हैं। जब रिव्यू करते रहेंगे तो हमें पता जरूर चलता रहेगा। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।